बारिस के मौसम में किसी इंसान या जानवर के उपर जब बिजली गिरती है तो उसका पचना मुस्किल ही नहीं नमुम्किन होता है और यही बिजली जदी पानी पर गिरती है तब भी यह इंसान और जानवरों को नहीं छोड़ती है लेकिन सोचने वाली बात है कि यहीं बिजली ज़री समूंदर में गिरती है तो मचलिया कैसे बच जाती है कुछ नया बताएंगे हमारे चैनल को लाइक सबस्काइब कर दीजी देखिए जब बारिस या तुफान आती है तब बिजली चमकती है बिजली का टेंपरेचर 20,000 से 25,000 सेंटी ग्रेट तक होता है जोकि सूर्य के तापमान से लगभाग 4 से 5 गुना ज्यादा है इसलिए ये सब कुछ जला कर खाक कर देता है हमारे घरों में आने वाली बिजली 240 बोल्ट की होती है जबकि असमान से गिरने वाली बिजली करोडो बोल्ट की होती है अब क्योंकि पानी electricity का conductor होता है तो जब वहां बिजली गिरती है तो current तो लगता है तब भी समुन्दर में रहने वाली मचलिया ढाता current से बच जाती है क्योंकि current पानी के उपरी सता तक ही फाइल पाती है नीचे एक दो फिट तक ही जा पाता है और ज्यादा तर मचलिया कई फिट नीचे रहती है आप बारिस के माज़ा कैसे लेते हैं कमेंट बॉक्स में